दोस्तों यहाँ पे थोड़े दिन पहले हमने एक बवाल चीज मंगाई थी। यस here it is भाई, ये है भाई एक 6500 या 300 रुपए का Computer. आप लोग में भी भाई हगड़ा बबड़ी मच गई, ये क्या मंगा लिया भाई, 6000 रुपए में भी Computer आ सकता है और वो भी अमेज़न से। ये अनबिलीवेबल माल ये रहा भाई, देख रहे हो, ये पूरा आज यार मेरे हाथ में लग गया। बट आज इसको यार थोड़ा पावरफुल बनाने वाले हैं, अगेन अपग्रेड टाइप का करने वाले। 6000 में वैसे तो देखा जाए Computer मिलना मुश्किल लगता है, बट हमारी वेबसाइट पर तो मिल ही रहे हैं। आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में या कॉमेंट में लिंक मिल जाएगा अगर आप सस्ते बजट में चाहते हो। अब ये Computer मैंने भाई अमेज़न से खरीदा था, अभी तो राइट now शायद अवेलेबल नहीं है, जस्ट मैंने अभी चेक करा, बट हाँ एक दो दिन ये होता रहता है अवेलेबल, आपके ऊपर है, लपेट लिया डील तो आपके घर पे है। अब इसको यार आज अपग्रेड करने वाले हैं। वैसे आपको बताऊं तो ये पीसी इतना पावरफुल था नहीं जब मैंने लिया, अगेन 6000 में अमेज़न से, वो भी क्या ही मिलता है आप लोग भी जानते हो। बट आज इसको थोड़ा यार पावर इफिशिएंट बनाने वाले, अगेन फुन फन आने वाला है। अब देखो इसको तो मैंने लास्ट टाइम अनबॉक्स कर ही लिया था, अगर वो चीज देखना चाहते हो तो आई बटन पे आपको वीडियो मिल जाएगी। आज इसको थोड़ा अपग्रेड करके सीन सेट करेंगे, गेम्स वेम्स चलाने के कैपेबल, लाइक Free Fire हो गई, Android Games में ज्यादा फोकस रहेगा, PC Games आपकी gta 5 ये सब तो चल जाएगी, ये बात तो तय है। आओ शुरू करते हैं। अब दोस्तों अपग्रेड से पहले मैं थोड़ी सी चीजें बताना चाहता हूँ। लाइक ये पीसी हमने यार अमेज़न से खरीदा था, 6200-300 रुपए के आसपास इसकी प्राइसिंग रहती है। साथ ही साथ इंटरफेस देखोगे तो ये एक यार आपका पीसी और एक स्मॉल पीसी के बीच के इंटरफेस में फंसता है, इसलिए वहां पे लिपटता है। ये आपके स्कूल कॉलेज में शायद आपने काफी बार देखा भी होगा, एक स्मॉल फैक्टर में ये बना रहता है। बाकी अंदर आप देखोगे तो इसके अंदर एक मदरबोर्ड लगा रहता है, जैसा नॉर्मल अपना बाकी सिस्टम में होता है, सेम टू सेम। आप इसमें जीपीयू भी वन लगा सकते हो अगर कल को मन करता है। बट हाँ इस कैबिनेट में फिर वो सब चीजें सपोर्ट नहीं करेगी। मैं भी पहले सोच रहा था जीपीयू इंस्टॉल कर दूं, एक्स सिक्सटीन स्लॉट है, बट वो सब प्रॉब्लम है। बाकी हाँ देखा जाए तो इसके अंदर यार प्री इंस्टॉल आपको यार सबसे पहले तो आई थ्री का फोर्थ जनरेशन मिलता है। अब ये प्रोसेसर इतना कैपेबल ही नहीं है, सच बता रहा हूँ। हमने लास्ट टाइम इसको टेस्ट करा था, ये भाई बेसिक काम के अलावा लोट पोट करने लग जाता है, इवन माइनक्राफ्ट टाइप की गेम्स में भी लिपट जाता है, वहीं पे लेट वेट हो गया, वो वाला सिस्टम हुआ था, आपको याद ही होगा। हमने यार इवन gta 5 क्या ही चलेगा जब माइनक्राफ्ट ही नहीं सही से चल रही थी, तो हमने इग्नोर ही करा था। और Android Games में भी इसकी अच्छी खासी लग गई थी। बट आज थोड़ा अपग्रेड करके इसको कैपेबल इतना तो बना सकते हैं हम लोग। बाकी सबसे पहले अगर अंडर का ढांचा आप देखोगे तो ये एकदम सेम टू सेम अपना जो नॉर्मल होते हैं ना, अपने कैबिनेट वाले जो नॉर्मल हमारे पीसी होते हैं, उस तरीके का ही मदरबोर्ड है। और इसमें यार सॉकेट वॉकेट सब सेम है। तो बस यार यहाँ पे सिस्टम लेके आ गए हैं। अब यार सिंपल सबसे पहले यार ये अपना इसका कुछ यार पंखा है, ठीक है, बड़ा छोटा सा नाजुक सा सिस्टम लग रहा है देखने में तो, और काम भी नाजुक टाइप का हो तो बात है। तो ये फैन है इसका, बड़ा अतरंगी सा फैन दिया है इन्होंने, ऐसे में ऐसे ही रहता है शायद से। और ये अपना मेन प्रोसेसर आ गया, ठीक है। अब ये आई थ्री का फोर्थ जनरेशन है, तो इसको मैं झटपट तरीके से, ये तो बेकार है यार, आई थ्री फाइव थ्री के ना फोर्थ थर्ड सब बेकार है, मैंने एक चीज नोटिस करा है, इसको निकाल देते हैं। The king in the city भाई, ये आई फाइव का फोर्थ जनरेशन, ये थोड़ा कैपेबल है। सेम टू सेम इसको मैंने यहाँ पे स्लॉट में सारी चीजें देखते हुए नोटिस करते हुए आराम से हो जा, हो जा, कट कॉपी पेस्ट वाला काम है, और ये लगा दिया है, ठीक है। ये परफेक्ट तरीके से सेट हो गया, इसको हम ऐसे रखते हैं और यहाँ पे ये अपना काम डन हो चुका है। प्रोसेसर यहाँ पे आपका इंस्टॉल, थोड़ा बहुत मैंने यहाँ पे थर्मल पेस्ट भी लगा दिया और इसी के साथ अपना काम यहाँ पे डन हो चुका है दोस्तों। हमने करा फैन सेट और इसको मैं स्क्रू अप कर देता हूँ लाइक नॉर्मल एकदम, ठीक है। फैन वैन कमर कस के हमने यहाँ पे सेट कर दिया। साथ ही साथ रैम मेरे को काफी कम अमाउंट लग रहा था तो यहाँ टोटल मैंने अब पता है कितनी कर दी है, इसको लगाते ही भाई बारह जीबी के आसपास मेमोरी हो गई। वैसे बारह तो मैंने काफी ज्यादा कर दी, आठ से भी काम हो जाता है, बट चलो हमने बारह यहाँ पे सेट कर दिया है। अब देखो इसमें हार्ड ड्राइव का सिस्टम था, मैं यहाँ पे ले आया हूँ अपनी एसएसडी को, तो एसएसडी लगा देता हूँ सिंपल। अगेन आप लोग जानते ही हो यार एसएसडी जो है वो थोड़ी पावरफुल है अपनी हार्ड ड्राइव से इन केस ऑफ यार स्पीड और ये सब में। एसएसडी का तो सिंपल है भाई, ये साटा केबल लग रखी है यहाँ मदरबोर्ड में और एक यहाँ पे लग गई, और ये पावर सप्लाई से एक पावर वाली केबल जिसको मैंने यहाँ पे लगा दिया, और इसी के साथ ये यहाँ पे स्क्रू अप कर देता हूँ और ये अपना सेट हो गया। अपग्रेड में इससे ज़्यादा कुछ नहीं, और ये डन हो चुका है। बाकी दोस्तों जीपीयू यहाँ लगा तो सकता हूँ, बिल्कुल लग जाएगा, बट यार ये कैबिनेट देख रहे हो छोटा है यहाँ से साइज में, जीपीयू बाहर निकल के आ जाएगा तो ये कंफर्टेबल नहीं रहेगा, कैबिनेट चेंज करना पड़ेगा जीपीयू के लिए। वो डन करके भाई ये पीसी मेरे हाथ में आ चुका है। अब इसकी यार परफॉर्मेंस चेक करते हैं, मतलब अब इसका क्या लेवल बढ़ चुका है। हमने अपग्रेड में सिंपल प्रोसेसर, एसएसडी और थोड़ा रैम पे यहाँ पे फोकस करा है, मुझे लगता है ये काफी कूल इनफ रहेगा। लेट्स सी यार सबसे पहले इस पे बेसिक काम करके देखते हैं। बेसिक टेस्ट तो बेसिकली यार सबसे पहले मॉनिटर रेडी है, साथ में अपना सिस्टम आप यहाँ पे देख सकते हो जोरदार रेडी है। इसको ऑन कर देता हूँ तो सिंपल यहाँ पे ऑन ऑन हो गया, पंखे वंखे चल गए। अपग्रेडेड मटेरियल है सर, स्पेक्स भी दिखा देता हूँ। बाकी ठीक है यार, ढांचा वाचा वाले बिल्कुल ओके ओके सिस्टम है। बाकी डिस्प्ले आ जाए, डिस्प्ले आ चुकी है भाई एचपी की ब्रांडिंग, अगेन मदरबोर्ड एचपी का है, बाकी सामान अपना इंटीरियर कुछ अपग्रेडेबल है, देखते हैं वो तो ठीक है दोस्तों। अब इसके अंदर यार विंडोज 11 इंस्टॉल थी, मतलब एसएसडी के अंदर, जिस कारण हमारा ये चल चुका है। बाकी मैं एक बार आपको स्पेक्स दिखा देता हूँ। वही अपना मेन तो भाई i5 fourth generation processor हो गया, बारह जीबी हमने रैम डाल दिया, डी डी आर थ्री अगेन तो चलता है। और डिस्प्ले में अगर आप देखो तो अपने कोई ग्राफिक्स तो है नहीं। बाकी दोस्तों बेसिक टेस्ट में बात करें तो हाँ यार बाकी सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें तो आराम से चलती है। लाइक ये मैंने ओपन कर दिया अपना फाइल मैनेजर, देख रहे हो फ्रीक्वेंसी क्या है खुलने की, ये देखो मैंने यार माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है अपना, ये भी काफ़ी सही चल रहा है, मतलब ठीक है। आई फाइव फोर्थ ना थोड़ा सा कैपेबल है। इसके अलावा हाँ इसके अंदर प्री इंस्टॉल अपने को यार ये सब तो मिलता ही है। तो मैं वर्ड ओपन करता हूँ, वर्ड ओपन हो गया, मतलब ये सब यार चीज़ें के लिए इसको डिजाइन करा गया। अरे यार ये तो पैसे मांगने लग जाता है। ये वर्ड चल गया अपना, इसी तरीके से एक्सेल भी आएगा, हाँ इस प्री इंस्टॉल मिलते ही है कुछ सॉफ्टवेयर, तो वो सब आप आराम से directly in just one click आप ओपन कर सकते हो और ये परफेक्ट चलते हैं, बस पैसे ना मांगे तब तक ठीक है। ठीक है, मतलब हाँ ठीक है, ये सब चीज़ एकदम फन्नाटेदार है। इसके अलावा ब्राउजिंग की बात करूँ तो यहाँ पे अपना यार अगर बात करो तो ब्राउजर ब्राउजर तो यार सब डिसेंट ही चल रहा है। मोर देन इनफ भाई। अगर आपका कुछ भी यार डिजिटल काम है जहाँ पे आपको सारा चीजें मतलब ऑनलाइन करना पड़ता है, वेब ब्राउजिंग हो गया, वर्डप्रेस चलाना हो गया, होस्टिंग ये सब चीजें मैनेज हो गई अपनी वेबसाइट, तो कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो वॉचिंग के लिए भी अगर बताऊँ तो फन्नाटेदार तरीके से ten eighty P at very easy smoothness के साथ, परफेक्शन के साथ आप चला सकते हो, ऐसा सच कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी यहाँ देखो इसके अंदर अगर देखा जाए तो फोटोशॉप तो आप चला सकते हो, लाइक ये देखो फोटोशॉप मैंने ओपन कर रखा है, फोटोशॉप भी अगेन दोस्तों वर्किंग फाइन। ये देख रहे हो आपका मोस्टली जितना भी काम होता है ना, अगर आप शॉप वॉप के लिए सोच रहे हो, और मैं वही तो बोल रहा हूँ, ये सारी चीजें देख रहे हो बहुत सही चल रहा है। फोटोशॉप तो तब भी काफी ओके रिपोर्ट के साथ चल रहा है, ठीक है। मतलब एक ये होता है ना कंप्लीट लैग फ्री, वैसा तो नहीं बोलूंगा, बट हाँ जितना अगर आपको बेसिक काम करना है थोड़ा हल्का फुल्का, वो आप आराम से कर सकते हो। फोर्थ जनरेशन पे चल जाता है भाई ठीक ठाक। उसके अलावा आप प्रीमियर प्रो ये सब चीज़ें चलाओगे तो थोड़ी दिक्कत आ जाएगी। इससे बढ़िया प्रीमियर प्रो से अच्छा ऑनलाइन वीडियो एडिटर क्लिपचैम्प ये सब यूज़ करना, तो वो तब भी चल जाएंगे। वीडियो वॉचिंग मैं बता तो रहा हूँ ये सब बेसिक बेसिक काम के लिए काफ़ी सही है।
आपको अपना टेली वैली टाइप के सॉफ्टवेयर चलाने कोई दिक्कत नहीं आएगी, इन सब के लिए पर्सनल फेवरेट है। और देख रहे हो फ्रीक्वेंसी क्या है ऐप ओपन होने की, इसके अंदर तो इवन विंडोज इलेवन है तो को पायलट भी आ रखा है, देख रहे हो इधर की साइड में, और चीजें कितनी फास्टली ओपन हो रही है, इंटरेक्शन बहुत तगड़ा है, ठीक है, मजेदार है। तो ये कुछ यार सीन है। ठीक है दोस्तों, अब ये बेसिक काम तो चलो वैसे I three fourth के साथ भी चल रहा था, बट यहाँ पे और थोड़ा कैपेबल बन गया। बात रही भाई Android Games की, तो यहाँ पे आपको टॉप लॉन्च परफॉर्मेंस दिखेगी। लाइक आप चाहो तो अपनी यार फेवरेट Free Fire काफी लोग की वो लोग आराम से खेल सकते हैं। सबसे सस्ता छह हजार रुपए का तो ये अपना Computer आता ही है। बाकी I three को आप हटा दो और आई फाइव को लगा दोगे, वही आपको अठारह सौ रुपए थोड़े से और ऊपर लगते हैं, बट हाँ उसके बाद ये कंप्लीट रेडी हो जाता है आपका Free Fire टाइप की गेम्स चलाने के लिए भी। तो आपके सामने गेम प्ले चल रहा है, ये Free Fire है। साथ ही साथ आप जाओ Bgmi भी इस पे आराम से खेल सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और हाँ कॉल ऑफ ड्यूटी टाइप की हैवी गेम्स भी आप आराम से लपेट सकते हो, मतलब एंड्रॉइड की आप मोस्टली ज्यादातर चीजें आराम से आप चला पाओगे। एक और चीज है भाई, PC Games भी यहाँ पे चल तो जाती है, बट वो बहुत लो ग्राफिक्स में चलेगी। लाइक एग्जांपल के तौर पे gta 5 अगर आप देखो तो ये लोएस्ट सेटिंग पे हम लोग चला रहे हैं और तब जाके गेम अपनी हल्की फुल्की आराम से चल पा रही है, तब भी एफपीएस इतने नहीं मिल रहे हैं। अगेन PC Games तक जाना है तो भाई फिर जीपीयू या फिर ये सब प्रोसेसर के बस यूपीयू, मतलब हाँ, ये सब प्रोसेसर भाई इतने भी कैपेबल नहीं है, जीपीयू मिले तो थोड़ी बातचीत है, वरना इनका ऐसा ही रिजल्ट रहता है। बाकी माइनक्राफ्ट आप तब भी खेल सकते हो। अब देखो लेटेस्ट गेम वैलोरेंट, वैलोरेंट तो छोड़ दो भाई, उन सबका कोई चांस नहीं है, चल भी गई ना एक परसेंट के लिए तो एफपीएस इतने कम आएंगे कि आप खेल ही नहीं पाओगे, तो बेकार है। अब देखो मेरे हिसाब से यार अगर आपके पास राइट now ऐसा कोई पीसी है जहां पे यार फोर्थ या थर्ड जनरेशन प्रोसेसर है, तो ये वीडियो के थ्रू आप यार अपग्रेड अपग्रेड पे जा सकते हो। आ, अगर थर्ड जनरेशन यूज कर रहे हो तो आई बटन पे हमने बना रखा है, ये फोर्थ के लिए थोड़ा हमने बना दिया, देखा जाए तो ठीक है, इनफ है अगर आपके पास पहले से है। बट हाँ अगर आप खरीद रहे हो तो भाई खरीदने के सिलसिले में तो हमारी वेबसाइट में आपको पांच हजार रुपए में भी मिल जाएगा, समझ रहे हो, इससे बेस्ट पीसी, तो वो एक बार चेक कर लेना यार अगर आपको बेसिक ही काम करने है या एंड्रॉइड ही गेम खेलनी है। बाकी ये ओवरऑल सीन था। वैसे मैं इतने यार ओल्ड और इतने पुराने जनरेशन के प्रोसेसर आपको कभी प्रेफर नहीं करता हूँ, बट चलो जिनके पास है भाई पैसे कम है, थोड़ा अपग्रेड के लिए चाहिए, ये कुछ सीन था। बाकी चलो होप सो आपको यार वीडियो पसंद आई हो, अपग्रेड करा हल्का फुल्का लपेट दिया बिल्कुल। बाकी चलो अगर पसंद आए तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस को शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।